अच्छा भाई अ, अब आप लोगों का बिल्कुल आखिरी chapter of paper one which is your database उसको कवर करना है हम लोगों ने। और सबसे पहले तो भाई माजरत क्योंकि मैं क्लासेस अपलोड नहीं कर पा रहा था डेटाबेस की। उसकी दो तीन वजूहात थी। भाई सबसे बड़ी जो मेन वजह थी वो है आप लोगों की नोट्स कंपाइलेशन। सही तो नोट्स पर काम चल रहा था अभी फ़िलहाल। तो पढ़ाने को तो मुझे कुछ नहीं, मैं बुक से भी पढ़ा देता, लेकिन फ़ायदा कुछ भी नहीं उसका। एट द एंड समझ कुछ नहीं आता। तो इसीलिए भी सब नोट्स वोट्स सब कंपाइल हो चुके हैं तो let's start with this chapter. सही है? तो कोई इसमें कोई ऐसा मसला नहीं आएगा आप लोग को इंशाल्लाह। सारी चीज़ें इसमें मतलब इंक्लूडेड है लेक्चर्स के अंदर। थोड़े बहुत टॉपिकल Past Papers भी हैं तो ताकि आप लोगों को क्वेश्चंस का भी आइडिया हो जाए। और जब आप Past Papers खोलो तो एक तरीके से आप लोगों को एक दूसरी दुनिया ना दिखे। सही है? तो कोई ऐसा मसला नहीं आएगा, बस अगर इन लेक्चर्स को तुम लोगों ने देख लिया तो। सही let's start with database. Database के अंदर नाम से सब चीज़ें क्लियर हो रही हैं कि कॉन्सेप्ट बेसिक जो है इसके अंदर हम लोग किस चीज़ को डिस्कस करेंगे। ये आप लोगों के ओ लेवल्स के अंदर भी होता है डेटाबेस, लेकिन एज सच इन डिटेल नहीं होता। यहाँ पे हम लोगों ने दो तीन चीज़ें कंसिडर करनी है। We have to consider file based approach, relational database क्या होते हैं, फ़ायदे क्या हैं फाइल फाइल बेस के, और डेटाबेस के क्या फ़ायदे नुकसानात हैं, और उसके बाद डेटाबेस की जो स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज है which is your S Q L, structured query languages, उनकी जो सिंटेक्स वगैरह है वो आप लोगों को पता होनी चाहिए। You should know the relationship क्या होता है टेबल्स के दरमियान, और रिलेशनशिप कैसे क्रिएट किया जाता है, डी डी एल क्या होता है, डी एम एल क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें डिटेल में डिस्कस करेंगे पूरे लेक्चर्स के अंदर। तो let's start with the first thing कि आप लोग जब भी बात करते हो डाटा स्टोर करने की तो हमारे पास दो पर्टिकुलर सिनेरियोज होते हैं। दो सिनेरियोज कौन कौन से हैं? Either you could store store your data in a file और अ रिलेशन डेटाबेस। क्या मतलब हुआ, इन दोनों में फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। डाटा स्टोरेज के हमेशा आप लोगों के पास कितने अप्रोचेज हैं? You have two approaches. The first one is your file based approach. Let me reconnect. हाँ, तो फाइल बेस्ड अप्रोच क्या होता है भाई? File based approach is basically like your Excel files. सही, तो जो आप एक्सेल फाइल्स इस्तेमाल करते हो ना उनको कहते हैं फाइल बेस्ड अप्रोच। आप उसमें अपने डाटा स्टोर करते हो। अब उसके अंदर क्वेरीज, मतलब किसी भी डाटा को डिस्प्ले करवाना, उसके अंदर कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो कि हम लोग को नहीं मिलते, कुछ नुकसानात हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं जो कि फाइल बेस्ड अप्रोच में आती हैं। फाइल बेस्ड अप्रोच मतलब हमेशा चीज़ों को जब भी याद किया करो, रिलेट करके याद किया करो। फाइल बेस्ड अप्रोच मतलब एक्सेल फाइल्स वगैरह हो गई। सही है। ऑल्दो वो भी आपका डेटाबेस के तौर पे इस्तेमाल हो सकता है, but it's not your relational database. Relational database क्या होता है? आपकी जो टेबल्स होती हैं वो इन रिलेशन होती हैं, दे आर बेसिकली कनेक्टेड। सही है। तो अब हम बात करते हैं relational database which is your second approach of storing the data. Relational database क्या होता है? कॉन्सेप्ट वही है कि आप अपने डाटा को स्टोर कर रहे हो in forms of rows and columns, वही सेम सिनेरियो जो कि फाइल बेस्ड अप्रोच में था। लेकिन relational database basically uses the concept of database management system. Database management system for example, अगर एट the end time मिले तो उसके बारे में देखना ज़रूर। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के नाम से you have a database management system. और भी बहुत सारे होते हैं, डेटाबेस अलग होता है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम अलग होता है, उन सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे। मैं आगे भी जाके और डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे कि ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है। सही है। तो रिलेशनल डेटाबेस बेसिकली क्या चीज़ है, हम लोग इस्तेमाल करते हैं प्रॉपर डेटाबेस जिसके अंदर आपके पास कुछ टूल्स होते हैं, you have your query processor, बहुत सारे टूल्स वगैरह हैं जो कि आपको रिलेशनल डेटाबेस में मिल जाते हैं। You can basically form a relationship between the tables, आप टेबल्स के दरमियान रिलेशनशिप क्रिएट कर सकते हो, लेकिन ये सारी चीज़ें फाइल बेस्ड अप्रोच में नहीं हो पाती। आपका डाटा रिपीट हो रहा होता है, सब चीज़ें हो रही होती हैं। कुछ पर्टिकुलर लिमिटेशंस हैं that we are suppose to study, और बहुत आसान है, सारी चीज़ें बेसिक्स हैं और रिपीट हो रही होती हैं बहुत ज़्यादा। अच्छा, इसके ना कुछ डेटाबेस को, जैसे हम बात करते हैं कम्युनिकेशन की, जो चैप्टर कम्युनिकेशन का आप लोग का, वो सिर्फ और सिर्फ आप लोग का मेमोरी बेस्ड चैप्टर है, मतलब कि आप लोगों को उसको कम्प्लीटली याद करना है। सही है। डेटाबेस आसान क्यों है? डेटाबेस आसान इसलिए, देखो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो फंसते हैं इस चैप्टर के अंदर, डेटाबेस के अंदर, क्योंकि ये कॉन्सेप्चुअल चैप्टर भी है। भी का मतलब ये है कि इसमें थियोरेटिकल चीज़ें भी हैं and you have your conceptual चीज़ें भी। सही, अगर इसको सही से पढ़ लिया जाए तो फिर कॉन्सेप्ट्स को याद करना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि इसकी सिर्फ प्रैक्टिस की जाती है, बार बार इसको याद करा नहीं जाता। आप लोग जो हो वो ज़्यादातर, क्योंकि आप लोग ओ लेवल ए लेवल्स के सिस्टम को फॉलो करते हो जिसमें याद करने की चीज़ें कम होती हैं, it's more practical. सही है। तो डेटाबेस कंपैरेटिवली बहुत आसान चैप्टर है और इसमें आप लोगों को कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए अगर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं तो। सही। तो कोशिश तो पूरी है, लेकिन हम कुछ थ्योरी के क्वेश्चंस को भी देखेंगे जो कि आप लोगों को एट the and याद करने पड़ेंगे। लाइक फॉर एग्जांपल, और बहुत आसान क्वेश्चंस हैं। पहला सवाल देखते हैं, what are the limitations of using a file based approach. File based approach को इस्तेमाल करते वक्त ऐसी क्या लिमिटेशंस आती हैं हम लोगों के पास, उन सब चीज़ों के बारे में बात हो रही है यहाँ पे। अच्छा, अब एक चीज़ को दिमाग में बैठा लो कि जब भी पेपर वन देने जाओ या पेपर थ्री देने जाओ, which are your theoretical papers, तो वर्ड्स पे फोकस किया करो। वर्ड्स पे फोकस मतलब you are suppose to see the word what and describe. सही है। अगर वो सिर्फ तुम्हें बोल रहा है व्हाट और तुम लोगों को मार्क्स दिए हुए हैं उसने सिर्फ तीन मार्क्स, इसका मतलब क्या है कि you are just suppose to list them, like data redundancy, data depend, अभी इन पे बात करेंगे, अभी मैं सिर्फ एक क्वेश्चन पैटर्न समझा रहा हूँ। Data redundancy, data dependency, lack of data integrity, lack of data privacy, सिर्फ इनको लिस्ट कर दिया, you will easily be able to gain three marks. सही है। अगर यही सेम सवाल दें और वो बोलें describe the limitations of using a file based approach, तो उसमें तुम लोगों को हर एक एक पर्टिकुलर पॉइंट को डिस्क्राइब करना पड़ेगा। इसमें होता क्या है, अगर तुम लोग प्रॉपर डिटेल में मार्क्स को स्टडी करो तो डेटा रिडंडेंसी का एक मार्क होगा, लाइक इसको सिर्फ बताने के लिए, लाइक फिर उसको एक्सप्लेनेशन का एक अलग मार्क है कि डेटा रिडंडेंसी होती क्या है, वो उसको हम एक सवाल इसको भी आगे कर लेंगे अटेम्प्ट, ताकि तुम लोग उसको कंपेयर कर पाओ। सही।
तो बात करते हैं डेटा रिडंडेंसी पे। सबसे पहला पॉइंट कि limitations of file based approach हम लोग स्टडी करें। डेटा रिडंडेंसी क्या होती है? डेटा रिडंडेंसी मतलब आपकी repetition of data. Repetition of data मतलब फाइल बेस्ड अप्रोच में ये होता है we can not use the concept of referential integrity and primary key. क्या मतलब वो है इसका और डिटेल में डिस्कस करेंगे। रेफरेंशियल इंटेग्रिटी क्या होती है, प्राइमरी कीज क्या होती हैं। लेकिन अभी से बेसिक समझने के लिए डेटाबेस के अंदर क्या होता है, रिलेशनल डेटाबेस के अंदर आप उसको इन्फोर्स करवा सकते हो कि भाई मेरा जो डाटा है वो रिडंडेंट नहीं होना चाहिए, रिपीट नहीं होना चाहिए, सही है। बाय यूजिंग नॉर्मलाइजेशन मेथड्स भी हैं और वो सारी चीज़ें भी हैं जो कि डेटाबेस में है लेकिन फाइल बेस्ड अप्रोच में नहीं होती। अच्छा, इसकी एक एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्जांपल रजिस्ट्रेशन के वक्त जब मैं अपने कोर्सेज की रजिस्ट्रेशन करवाता हूँ, फॉर एग्जांपल पेपर वन की रजिस्ट्रेशन हुई थी, तो कुछ बच्चों ने रजिस्ट्रेशन की जो डेडलाइन थी उससे पहले रजिस्टर कर लिया था और रजिस्टर करने के बाद उनको एक तरीके से फीडबैक मिल गया था। लेकिन कुछ बच्चों को जो फीडबैक नहीं मिला तो उन्होंने क्या किया, बाद में फिर से रजिस्ट्रेशन की। तो अब क्या हुआ, मेरे पास एक तरीके से डाटा दो दफ़ा आ गया उन उन स्टूडेंट्स का। एक दफ़ा उन्होंने पहले कर दी थी लेकिन उनको फीडबैक नहीं मिला, उन्होंने सोचा कि भाई हम लोग का डाटा जो है वो अपडेट नहीं हुआ अभी तक, तो उन्होंने फिर से जाकर डाटा फीड किया, सारा फॉर्म फिल किया, सब चीज़ें करने के बाद फिर सबमिट किया। तो इसको कहेंगे डेटा रिडंडेंसी। ये सब चीज़ें आपकी फाइल बेस्ड अप्रोच में हो सकती हैं, लाइक आपका डाटा रिपीट हो सकता है लेकिन डेटाबेस में नहीं हो पाएगा, सही है। डेटा डिपेंडेंसी, डेटा डिपेंडेंसी मतलब क्या होता है कि फॉर एग्जांपल आपने एक टेबल बनाई है और वहाँ पे आप लोगों ने सपोज करो कि उस बंदे का फैमिली नेम चेंज हो रहा है, सही है। फैमिली नेम जब चेंज हो रहा है तो इसका मतलब ये कि जितना भी डाटा फॉर एग्जांपल दूसरी दो तीन टेबल्स और बनी हुई है हम लोगों के पास, जो भी डाटा फाइल बेस्ड अप्रोच के अंदर अब हम लोगों का मसला क्या आएगा कि हमें हर टेबल के पास जाना पड़ेगा, हर टेबल पर पास जाने के बाद we are suppose to like change every single attribute, every single value, हर एक एक वैल्यू को आपको जाके चेंज करना पड़ेगा। लेकिन डेटाबेस के अंदर ऐसा सीन नहीं होता, आपने एक दफ़ा चेंज किया एक टेबल में, that means कि वो सारे डाटा जो कि उस पर्टिकुलर फील्ड, उस पर्टिकुलर डाटा पर डिपेंड कर रहे थे वो सब ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएंगे। Data dependency, changes to data means changes to program accessing the data. Lack of data integrity, data integrity, integrity का मतलब क्या होता है, एक्यूरेसी से हम लोग इसको मतलब निकालते हैं। इंटेग्रिटी का मतलब अगर समझ आ जाता है तो फाइल बेस्ड अप्रोच के अंदर सेम आप लोगों का सिनेरियो है, entries that should be same can be different in different places. क्या मतलब हुआ, सपोज करो एक टेबल है आप लोगों के पास, उसमें स्टूडेंट आईडी है वन वन फोर फाइव, सही है, ये स्टूडेंट आईडी है वन वन फोर फाइव, और, और उसके अंदर नाम स्टोर हुआ हुआ है एक टेबल के अंदर ताहा, और एक और दूसरी टेबल क्रिएट हुई हुई है और उसके अंदर भी सेम आईडी इस्तेमाल हुई हुई है, स्टूडेंट आईडी वन वन फोर five, लेकिन वहाँ पे नाम चेंज हुआ हुआ है अली। तो अब यहाँ पे क्या मसला आ गया, इंटेग्रिटी का इशू आ गया कि एक जगह कुछ है एक जगह कुछ है। तो ये सब चीज़ें फाइल बेस्ड अप्रोच के अंदर तो हो सकती हैं लेकिन डेटाबेस के अंदर ये पॉसिबल नहीं है। लैक ऑफ डेटा प्राइवेसी, आप फाइल बेस्ड अप्रोच के अंदर डाटा आपका सिक्योर नहीं है, मतलब सिक्योर है कंपैरेटिवली अगर हम बात करें, अ, वैसे हम बात करें जनरली तो डाटा सिक्योर है, लेकिन एज कंपेयर टू डेटाबेस आप लोगों का डाटा इतना कंपैरेटिवली सिक्योर नहीं होता, प्राइवेट प्राइवेसी इतनी मेंटेन नहीं होती। फॉर एग्जांपल डेटाबेस के अंदर आपके पास ऑप्शन हैं, you can use access rights कि आप कुछ पर्टिकुलर पार्ट उसको दिखाना चाह रहे हो यूज़र को, कुछ अपना डाटा छुपाना चाह रहे हो, और, अ, लेकिन ये फाइल बेस के अंदर नहीं कर सकते आप कि आप उसको, अ, एक तरीके से फॉर एग्जांपल यूज़र नेम उसका सेट नहीं कर सकते, पासवर्ड सेट नहीं कर सकते फाइल बेस अप्रोच में। तो ये सारी लिमिटेशंस हैं जो कि एक फाइल बेस अप्रोच में आप लोगों के पास आती हैं। एट the and आप लोगों को इनको मेमोराइज करने की ज़रूरत है। सही है। और सवालात देखते हैं रिलेटेड टू रिलेशनल डेटाबेस। चलो जी एक और सवाल देखते हैं। What are the benefits of relational database instead of flat file? Same question kind of, मतलब बस अब इन पॉइंट्स को अगर तुम लोग याद कर लेते हो that means इसको भी आप कॉमन सेंस के थ्रू सॉल्व कर सकते हो। अगर हम बात करें what are the benefits of relational database instead of flat file, अब जहाँ पे यहाँ पे लैक का इशू आ रहा है, डाटा रिडंडेंसी का इशू आ रहा है, यहाँ पे डाटा रिडंडेंसी का इशू कम हो रहा है। यहाँ पे डाटा डिपेंडेंसी का इशू था फाइल बेस्ड अप्रोच में, यहाँ पे कम हो रहा है। यहाँ पे डाटा इंटेग्रिटी का इशू था, यहाँ पे इंप्रूवमेंट आ रही है। और यहाँ पे डाटा प्राइवेसी का इशू था फाइल बेस्ड अप्रोच में, तो यहाँ पे उसकी इंप्रूवमेंट आ रही है। प्रोग्राम डाटा इंडिपेंडेंस, इस चीज़ को मैं एक्सप्लेन करता हूँ आप लोगों को। एबिलिटी टू क्रिएट, <coughs> एक सेकंड देना, ability to create ADHOC queries. अच्छा, अब ये क्या चीज़ होती है? ADHOC queries basically आप लोगों की ऐसी क्वेरीज हैं जो कि आप एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए उसको लिखते हो खुद ब खुद। फॉर एग्जांपल कुछ होती हैं जो कि प्री डिफाइंड क्वेरीज होती हैं, फॉर आपने कोई चीज़ एक्सेस करनी है। अब अगर आपकी कोई कंडीशंस है कि भाई मुझे आ, एक डाटा चाहिए जो कि जिसकी एक्सपायरी डेट जो है वो थर्टी थर्टीथ अक्टूबर 2022 से ज़्यादा होनी चाहिए, जो भी है ऐसे सिनेरियो में आप उसको कंडीशंस देते हो। इन कंडीशंस को कहते हैं हम लोग A D H O C queries. कुछ आपने पर्टिकुलर पर्पस के लिए कुछ क्वेरीज लिख रहे हो तो उनको कहेंगे A D H O C queries. ये सब चीज़ें आपकी रिलेशन डेटाबेस में पॉसिबल होती हैं। अच्छा, अब बात करते हैं ये प्रोग्राम डेटा इंडिपेंडेंस क्या चीज़ होती है। प्रोग्राम डेटा इंडिपेंडेंस का अगर तुम लोगों ने समझना है तो इसको ऐसे समझो, अम, समझने के लिए इसको हम ऐसे समझते हैं, आपका जो डाटा है वो गूगल के ऊपर मौजूद है, सही है, गूगल का एक डेटाबेस है, उस पर आपका डाटा मौजूद है। अब अगर आप प्रोग्राम के अंदर देखो, गूगल क्या करता है, गूगल में अब कितनी अपडेट्स आ चुकी हैं आपको पता भी नहीं चलता, गूगल जो है वो अपडेट हो जाता है, उसका जो डाटाबेस है वो चेंज हो जाता है, उसकी जो लोकेशन जहाँ पे डाटा स्टोर हुआ हुआ है वो चेंज हो सकता है, और आपका जो डाटा से रिलेटेड जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो सब चेंज हो सकते हैं और आपको पता भी नहीं चलता है, सही है। और बिल्कुल सेम सिनेरियो में कि कहने का मकसद क्या है कि आप लोगों का जो डाटा है और प्रोग्राम, फॉर एग्जांपल एप्लीकेशन और आपका जो इन्फॉर्मेशन है, ये दोनों इंडिपेंडेंट है। क्या मतलब हुआ कि अगर मैं कोई प्रोग्राम के अंदर चेंजेस कर रहा हूँ, जैसे गूगल अपडेट कर रहा है अपनी सारी चीज़ें, अपना डेटाबेस कुछ चेंजेस कर रहा है, तो आप लोगों के डेटा पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, आपका डेटा वहाँ पे एज it is रहेगा। अगर आप डेटा को चेंज करते हो तो आप लोगों का प्रोग्राम पे कोई इफेक्ट नहीं आता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि रिलेशनल डेटाबेस में पॉसिबल होती हैं। Ability to create A D H S C queries, ये हमने डिस्कस कर ली। बाकी ऊपर वाले पॉइंट्स इनको डिस्कस करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि वो एक तरीके से सेम चीज़ है, लेकिन they are basically opposite of vice versa का कॉन्सेप्ट है इसमें कि भाई जो चीज़ ऊपर लिखी है उसका ऑपोजिट कर दो नीचे। जहाँ पे डेटा रिडंडेंसी का इशू आ रहा था, यहाँ पे उसका इशू कम हो रहा है। सही है? और सवाल देखते हैं। अच्छा, एक सवाल मैंने आप लोगों को जो स्टार्टिंग में समझा रहा था कि व्हाट और डिस्क्राइब का जो मसला आता है, तो उस चीज़ को ज़रा यहाँ पे हम लोग देखते हैं। ओके जी। अच्छा, वो मैक्सिमम आपसे इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है कि इतना सारा कंटेंट है ये याद करने को एक ही सवाल के लिए। इसमें ये होता है कि आप लोगों से वो मैक्सिमम चार मार्क का सवाल पूछ लेगा, तो मतलब आपको एक डिस्क्राइब का मार्क होता है और एक एक्सप्लेन करने का मार्क होता है। क्या मतलब वो एक इस चीज़ का मार्क है और एक इन चीज़ों का मार्क है, इनमें से कोई एक भी पॉइंट लिख दो। फिर एक इस चीज़ का मार्क होता है, फिर एक इनमें से एक चीज़ का होता है। तो अब आप जो आप लोगों को बेहतर लगे आप वो आ, उनको ज़्यादा अच्छे से याद करना है, सही। लेकिन याद सारा कुछ ही करके जाना है, क्योंकि एट the and ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं एग्जाम के अंदर जो कि आप लोगों ने आप लोगों को मतलब आप तसव्वुर भी नहीं करते और वो याद आ जाती हैं। तो एट the and याद सब करके जाओ, अब जो दिमाग में है फिर वहाँ पे लिख देना, सही। अब यहाँ पे वही सेम क्वेश्चन है कि हम लोग फाइल बेस्ड अप्रोच की ही बात कर रहे हैं यहाँ पे, लेकिन अब यहाँ पे व्हाट की जगह क्या इस्तेमाल हो रहा है, डिस्क्राइब। जब भी डिस्क्राइब का मतलब आता है ना, तो इसमें आपको एक्सप्लेन करना है सारी चीज़ों को। Describe the features of relational database. Relational database के क्या फीचर्स हैं that addresses the limitations of file based approach. सही है। अब फाइल बेस्ड अप्रोच के जो हम लोगों के पास लिमिटेशंस आ रही हैं, ऐसे कौन से फीचर्स हैं रिलेशनल डेटाबेस के जो कि उनको ओवरकम करते हैं। सही है। रिलेशनल डेटाबेस में होता क्या है, सबसे पहला हम लोग फीचर की बात करते हैं which is your multiple tables are linked together. क्या मतलब हुआ इसका? Multiple tables are linked together, ये हम लोग रिलेशनल डेटाबेस के अंदर पॉसिबल है कि हम लोग by using the concept of primary key and by using the concept of foreign key. अब ये सब चीज़ें क्या होती हैं कीज, ये और चीज़ें बाय टाइम आप लोगों को क्लियर होती जाएंगी जब हम अपने लेक्चर को कंटिन्यू करते जाएंगे। सही है। तो होता क्या है कि टेबल्स जो होती हैं डेटाबेस के अंदर, रिलेशनल डेटाबेस के अंदर, हम लोग उनको लिंक करवा सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप लोगों का एक डाटा है, इसको ऐसे समझते हैं हम लोग कि एक टेबल है आप लोगों के पास, ये कॉन्सेप्ट और चीज़ क्लियर हो जाएगी नॉर्मलाइजेशन के अंदर।
फॉर एग्जांपल एक टेबल है आप लोगों के पास, इसमें कुछ डाटा जो है वो बार बार रिपीट हो रहा है। क्या मतलब हुआ, हम बात करते हैं एक स्टूडेंट है, कोशिश करते हैं कि यहाँ पे समझ आ जाइए, वरना ये कॉन्सेप्ट आप लोगों का उसमें एक्सप्लेन हुआ हुआ है। फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट है और एक टीचर है हमारे पास। स्टूडेंट का यहाँ पे नाम है तहा और टीचर का नाम है एक्स। फिर कोई और स्टूडेंट है अली, और फिर एक और वही सेम टीचर है उसके लिए। सिर्फ समझने की कोशिश करते हैं कि टेबल्स के ज़रिए हम लोग रिडंडेंसी कैसे रिड्यूस करते हैं। और एक और यहाँ पे स्टूडेंट है कासिम, और उसके भी टीचर एक्स हैं। और फिर हमारे पास अब्दुल्ला है और उसके टीचर वाई हैं। अब क्या मतलब हुआ, यहाँ पे अगर हम टीचर के डाटा को देखें तो यहाँ पे टीचर का डाटा रिपीट हो जा रहा है। इसे कहते हैं रिडंडेंसी इशू, कि यहाँ पे टीचर का जो डाटा है वो बार बार रिपीट हो जा रहा है। तो अब हम कर क्या सकते हैं, अब हम कर ये सकते हैं कि हम लोग टीचर की टेबल एक अलग क्रिएट करें, हम लोग स्टूडेंट की टेबल अलग क्रिएट करें और उन दोनों को आपस में लिंक करवा दें। तो इससे होगा क्या कि टीचर का जो डाटा है वो बार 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 रिपीट नहीं होगा इस तरीके से। इसका कॉन्सेप्ट हम लोग और डिटेल में डिस्कस करेंगे इन योर नॉर्मलाइजेशन, जो बिल्कुल at the end of the chapter है। लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है कि हम लोग इसके अंदर रिलेशन डेटाबेस के अंदर टेबल्स क्रिएट कर लेते हैं जो कि आपस में लिंक हुई होती हैं, which reduces data redundancy, increases data integrity, referential integrity can be enforced. अच्छा, अब ये referential integrity can be enforced, अभी इस पॉइंट को हम लोगों ने इतना सा भी टच नहीं करना, इसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे अलग से बिल्कुल। रेफरेंशियल इंटेग्रिटी का अराउंड थ्री टू फोर मार्क का क्वेश्चन आता है, उसको हम लोग अलग से डिटेल में डिस्कस करेंगे। अभी जो मेन चीज़ जो समझने की है वो आप लोगों के फर्स्ट टू पॉइंट्स है कि भाई आपकी डाटा रिडंडेंसी रिड्यूस हो जाती है by using multiple tables which are link together, और डाटा इंटेग्रिटी आप लोगों की इंक्रीज हो जाती है, मतलब accuracy of the data. Program data independence, अब ये क्या चीज़ है प्रोग्राम डाटा इंडिपेंडेंस, ये किस चीज़ में होता था? अगर हम लोग ज़रा देखें benefits of relation database, program data independence, तो वही सेम कॉन्सेप्ट जो मैंने आप लोगों को ऊपर एक्सप्लेन किया था वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। Structure of data can change and does not affect the program. मतलब क्या हुआ कि आपने अपने डाटा का जो स्ट्रक्चर था उसको चेंज कर लिया लेकिन प्रोग्राम पे कोई इफेक्ट नहीं आया है। Structure of programs can change and does not affect data, opposite चीज़ कि आपका प्रोग्राम चेंज हो रहा है। फॉर एग्जांपल गूगल ने अपना डेटाबेस जो है वो उसके जो सपोज करते हैं कैलिफोर्निया में उसने स्टोर किया हुआ था, पहला जो डेटाबेस था उसका सारा डाटा कैलिफोर्निया में मौजूद था, ऐसी रैंडम एग्जांपल है। अब उसने डाटा चेंज कर चुका है, अपनी जो पोजीशन है वो चेंज कर चुका है सारी चीज़ें, और अब वो इंडिया की तरफ मूव ऑन कर चुका है। तो अब क्या मतलब हुआ कि अब आप लोगों का डाटा लॉस हो गया? नहीं, ये आपने जो भी उसने प्रोग्रामिंग की है, जो भी उससे रिलेटेड डेटाबेस से रिलेटेड काम था और डाटा जो थे वो इंडिपेंडेंट है, तो आपके डाटा पे कोई चेंज नहीं आएगा। Structure of program can change and does not affect data.
Complex queries can be more easily written. हम लोगों के रिलेशनल डेटाबेस के अंदर we can use a structured query language which is your SQL to find specific data. आप क्वेरीज लिख सकते हैं रिलेशनल डेटाबेस के अंदर, जो कि आप एक तरीके से फाइल बेस्ड अप्रोच में मुश्किल है उसको क्वेरीज को स्टैब्लिश करना, उनको क्रिएट करना, लेकिन वही सेम चीज़ आप रिलेशनल डेटाबेस में दो मिनट में कर सकते हैं। Complex query can be more easily written to find specific data. ये क्या चीज़ है? ये बेनिफिट ऑफ रिलेशनल डेटाबेस है। Different users can be given different access rights which basically improves your security. क्या मतलब हुआ इस चीज़ का कि भाई डेटाबेस के अंदर, रिलेशन डेटाबेस के अंदर मैं बता सकता हूँ कि भाई एक मेरे पास टेबल है which is related to your, um, suppose कर लेते हैं जॉब्स असाइंड, सही है कि भाई किस बंदे को मैंने क्या काम असाइन किया हुआ है। तो एक मेरे पास इस चीज़ की टेबल है और मेरे पास दूसरी टेबल है which is your finance table, मतलब कि भाई मैं कितना पैसे किसको किसको दे रहा हूँ और कितना प्रॉफिट मेरे पास आ रहा है। तो अब मैं नहीं चाहता कि मेरे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो मेरी फाइनेंस टेबल को देखें, तो अब मैं यहाँ पे एक्सेस राइट्स दे सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी भी ड्राइव की बात करें जो गूगल ड्राइव्स होती हैं, उसमें आप एक्सेस राइट दे सकते हो कि भाई ये बंदे के पास ये राइट है कि उसको एडिट कर सकता है, इसके पास एक राइट है जो सिर्फ व्यूअरशिप का राइट है कि भाई ये सिर्फ देख सकता है इसको, और एक बंदे को मैंने एक्सेस ही नहीं दिया हुआ। तो ये सारी चीज़ें रिलेशनल डेटाबेस में पॉसिबल हो जाती हैं। Different users can be given different views of the data. वही वाली बात आ गई कि भाई हम लोगों ने कहा कि भाई सिर्फ तुम आ, इस टेबल को एक्सेस कर सकते हो, लाइक जो आप लोगों की जॉब की टेबल थी उसको आप एक्सेस कर सकते हो, लेकिन आप जो फाइनेंस रिलेटेड टेबल है उसको एक्सेस नहीं कर सकते। सही है जी। तो ये बेसिकली आप लोगों का आंसर था which is related to the features of relational database that address to the limitations of file based approach. सही, यहाँ तक कॉन्सेप्ट था आप लोगों का file based approach and your relational database का। अब इसके बाद हम लोग सोनली से बात करेंगे डेटाबेस के ऊपर। अब हम लोगों ने थोड़ी बहुत डेटाबेस की टर्म्स जो मैंने भी बीच बीच में इस्तेमाल की थी, फॉर एग्जांपल your attributes इस्तेमाल किया था मैंने, प्राइमरी की इस्तेमाल किया था, फॉरेन की इस्तेमाल किया था। अब ये सब चीज़ें क्या होती हैं इनको समझना है हम लोगों ने। सही है, तो let's start with your database terms. Okay जी, अब ज़रा एक डायग्राम देखते हैं और एक टर्म और देखते हैं हम लोग, उससे चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। पहले डायग्राम के थ्रू समझेंगे फिर उसको लिख लेंगे अपने पास। चलो जी, पहली term that you have is your DBMS। ये आप लोगों को बहुत जगह देखने को मिलेगा। डेटाबेस एक अलग चीज़ होती है एंड डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम एक अलग चीज़ होती है। क्या मतलब हुआ? डेटाबेस है भाई जहाँ पे आपका डेटा स्टोर हो रहा है, सही है, basic concept. A W S हो गया, आई बी एम हो गया, ये सब चीज़ें आप लोग के डेटाबेस है। अब इन डेटाबेस को मैनेज कैसे करना है वो सॉफ्टवेयर्स कहलाते हैं D B M S, database management system. सही है। अब हम लोग यूनिवर्सिटी में इसको बहुत डिटेल में पढ़ते हो, तुम लोग इसको पढ़ोगे, कि database management system Microsoft Access कैसे काम करता है, क्वेरीज कैसे लिखते हैं, वो सारी चीज़ें, आपके जो वेबसाइट का डाटा है वो कहाँ पे स्टोर होगा, कैसे स्टोर होगा, वो सारी चीज़ें आप लोगों की एट the end university में बहुत डिटेल में डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को पढ़ा जाता है। लेकिन अभी हम लोग सिर्फ फीचर्स के ऊपर थियोरेटिकल चीज़ें थोड़ी बहुत डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के अंदर in your paper one E S nine six one eight. ठीक है, चलो अब ज़रा टेबल को देखते हैं और इस टेबल को समझते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं। तो हमारे पास सबसे पहली चीज़ मौजूद है, it is your entity. It is your entity. Entity क्या चीज़ होती है भाई? Entity is basically an object, physical object. क्या मतलब हुआ? स्टूडेंट, स्टूडेंट टेबल के बारे में बात हो रही है ना यहाँ पे, तो student table is your entity. यहाँ पे कलर कोडिंग हुई हुई है, तो कलर कोडिंग से आप लोग चीज़ों को रिलेट भी कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल और चीज़ों के एग्जांपल ले लेते हैं। Employee, employee is a physical object, सही है। फॉर एग्जांपल कोर्स, तो कोर्स एक ऑब्जेक्ट है। और फिर अब उस कोर्स के अंदर फॉर एग्जांपल स्टूडेंट टेबल है, तो अब स्टूडेंट टेबल की कुछ पर्टिकुलर फीचर्स भी होंगे, कुछ एट्रीब्यूट्स भी होंगे, कुछ उसके एक तरीके से फीचर्स। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टूडेंट के हम लोगों के पास एट्रीब्यूट्स मौजूद हैं। एंटिटी क्लियर हो गया, मतलब ऑब्जेक्ट की बात हो रही है, कोई भी अगर ऑब्जेक्ट है तो हम उसको कहते हैं entity. For example in this scenario we have student as our entity. अच्छा, इसके सवाल कैसे आते हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे। इसका सवाल आता है वो आपको एक, आम, एक तरीके से डाटा प्रोवाइड करेंगे और आपसे बोलेंगे कि भाई इसमें से एंटिटी बताइए, इसमें से एट्रीब्यूट्स बताइए कौन कौन से हैं। तो अब अगर हम एट्रीब्यूट्स की बात करें तो attributes are basically the features of a particular entity. क्या मतलब हुआ? रोल नंबर स्टूडेंट का, नेम स्टूडेंट का, कोर्स स्टूडेंट का, तो इन सबको कहते हैं हम लोग एट्रीब्यूट्स ऑफ अ स्टूडेंट, सही है। तो यहाँ पे मैंने तुम लोग को मेंशन किए हुए, I have already highlighted, और यहाँ पे मैंने कलर कोडिंग भी की हुई है, ठीक है। और एक मसला और आ सकता है आप लोगों को, जब इसको लाइट मोड में देखोगे ना फिर इशू आएगा, तो let me change it to a different colour ताकि कोई इशू ना आए। Let's do it pink, हाँ सही है, that works I guess, yup that works, ठीक है। तो आप लोगों की पिंक से जो है वो बेसिकली एट्रीब्यूट्स हैं। अब इसमें I guess light mode के अंदर आप लोगों को कोई इशू नहीं आना चाहिए नोट्स के अंदर। बाकी अब हम बात करते हैं इन दो टर्म्स के ऊपर। दो टर्म्स कौन कौन सी हैं? You have a first term which is known as your fields. Fields क्या होती हैं? Your basically column values. ये सब चीज़ों को हम लोग फील्ड्स कहते हैं। और रिकॉर्ड क्या होता है? रिकॉर्ड का एक और नाम है which is your tuple. अब हम एक पर्टिकुलर सेट की बात करें ना, एक इंफॉर्मेशन मतलब एक स्टूडेंट की बात करते हैं, उसको हम लोग कहते हैं, एक स्टूडेंट के डाटा को हम लोग कहते हैं रिकॉर्ड, जो कि आप लोग रोज से भी इसको कंपेयर कर सकते हो। एम टू से एक स्टूडेंट की बात हो रही है, एरिका उसी स्टूडेंट की बात हो रही है, कोर्स मैथ उसी पर्टिकुलर स्टूडेंट की बात हो रही है, तो इसको कहेंगे एक रिकॉर्ड। जब आप एक फॉर्म फिल करते हो तो आप एक अपना रिकॉर्ड क्रिएट कर रहे होते हो, सही है।
तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आप लोगों को पता होनी चाहिए कि एंटिटी क्या होती है, एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, फील्ड्स क्या होती हैं, रिकॉर्ड्स क्या होते हैं, और रिकॉर्ड्स को हम लोग टपल भी कहते हैं। अब ज़रा इन चीज़ों को ज़रा हम लोग लिखते हैं और हम इसमें प्राइमरी की और फॉरेन की को भी डिस्कस करेंगे। चलो अब ज़रा एक काम करते हैं, प्राइमरी की को यहीं पे मैं डिस्कस कर लेता हूँ, उसके बाद हम लोग ज़रा फॉरेन की को बाद में डिस्कस करेंगे। सही। चलो प्राइमरी की, प्राइमरी की क्या होती है? Primary key is basically a unique identifier, एक यूनिक आइडेंटिफायर है फॉर ईच रिकॉर्ड। हर रिकॉर्ड का एक आइडेंटिफायर है। फॉर एग्जांपल अगर तुम लोग ज़रा इस टेबल को गौर से देखो, सिर्फ इस टेबल को स्टडी करते हैं तो there is a possibility कि नेम आपके सेम हो सकते हैं। सही है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल we have अजीब सा नाम Johnson and you have Johnson again, तो एक तरीके से names are basically getting repeated. अगर मैं नेम को as a primary key consider करूँ तो ये यूनिकली आइडेंटिफाई नहीं कर सकती हर एक रिकॉर्ड को। सही है। अगर हम कोर्स की बात करें तो course can also be repeated. ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक स्टूडेंट जो है वो आप लोगों का उसका कोर्स जो है वो अलग अलग स्टूडेंट का अलग अलग कोर्सेज होंगे, पॉसिबल नहीं है ये। मतलब कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनके मैथ सब्जेक्ट होता है और दूसरे स्टूडेंट का भी मैथ सब्जेक्ट होता है, तो वही सेम सिनेरियो आप कोर्स को भी as a primary key consider नहीं कर सकते। अगर हम बात करें रोल नंबर की, तो रोल नंबर हर एक स्टूडेंट का डिफरेंट होता है। For example your C N I C number, your national identification number number, अब उसमें क्या होता है कि वो हर एक बंदे का अलग है, it's unique. तो आप लोगों को अगर आइडेंटिफाई करना है तो हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, your C N I C number. कभी कभार आप लोगों का पासपोर्ट नंबर इस्तेमाल हो रहा है। तो किसी भी डेटा को यूनिक यूनिक रिकॉर्ड को आइडेंटिफाई करना है ना, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें जॉसन और ये वाले जॉसन और इस जॉसन को मैं डिफ्रेंशिएट कैसे करूँगा, by using our roll number. तो मैं इस रोल नंबर को अवर एक प्राइमरी की कंसिडर करता हूँ। सही है। और फॉरेन की क्या होती है? फॉरेन की एक बेसिकली आप लोगों का यही रोल नंबर अगर मैं किसी और टेबल में इस्तेमाल करूं, यही सेम प्राइमरी की, सही है, एक टेबल के अंदर प्राइमरी की है, इसको मैं कहता हूं बेस टेबल। मैं एक और टेबल क्रिएट करता हूं, जैसे मैंने ऊपर आप लोगों को समझा रहा था मैं कि हम लोग दो अलग अलग टेबल्स क्रिएट कर देते हैं स्टूडेंट्स की और टीचर्स की, तो उनको लिंक करने के लिए we use the concept of primary key and foreign key. आपकी जो प्राइमरी की होती है बेस टेबल के अंदर, वही अगर प्राइमरी की किसी और टेबल के अंदर आप इस्तेमाल करते हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप लोगों ने एक टेबल क्रिएट की है for your marks, for your scores, यहाँ पे आपने टेबल क्रिएट की your scores के लिए कि किस किस के कितने मार्क्स आए हैं, तब आपने यहाँ पे अपना रोल नंबर इस्तेमाल किया, यहाँ पे एक आप लोगों ने एट्रीब्यूट इस्तेमाल किया which is your roll number, जो कि आप लोगों की प्राइमरी की थी in your base table, in your student table. तो अगर यही सेम प्राइमरी की आपकी दूसरी टेबल में इस्तेमाल होती है तो उसको हम लोग कहते हैं फॉरेन की। सही है। किस लिए इस्तेमाल होती है? रिलेशनशिप क्रिएट करने के लिए। अब ज़रा इन सब चीज़ों को जो अभी तक हम लोगों ने बात की है इसको ज़रा हम लोग लिख लेते हैं अपने पास, ताकि चीज़ें आप लोग थोड़ा बहुत रिलेट कर पाओ अभी तक हम लोग कहाँ पर हैं।
सही है जी। Let's me just copy the data. Yep, that works. चलो भाई, अब ज़रा इनकी डेफिनेशंस वो आप लोगों से आ, एक तरीके से इसके जो क्वेश्चंस आते हैं वो मैचिंग के आते हैं कि एंटिटी की डेफिनेशन आपको दी हुई होगी, एंटिटी का एक वर्ड दिया हुआ होगा और you are basically suppose to identify कि कौन सी डिस्क्रिप्शन किस वर्ड के बारे में है। सही, तो इसके ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, एक दफ़ा रीड भी कर लेते हैं इनको। एंटिटी, the concept और object in the system that we want to model and store information about. एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिसके बारे में आप इंफॉर्मेशन स्टोर करना चाह रहे हो। In this scenario student. Attributes, attributes क्या होते हैं? A data item represented as a field within a table. For example your roll number, your name, your course, इन सब चीज़ों को हम लोग कहते हैं attributes. As a field, as a column, उसको हम लोग क्या कहेंगे? एट्रीब्यूट्स। प्राइमरी की क्या होती है? A unique identifier for each tuple. Tuple मतलब रिकॉर्ड, सही है, उसको हम लोग कहते हैं प्राइमरी की। फॉरेन की क्या होती है? A field in one table, एक ऐसी field in one table that links to a primary key in another table. वही सेम कॉन्सेप्ट, दूसरे टेबल में आप प्राइमरी की को इस्तेमाल कर रहे हो, that means वो एज अ फॉरेन की इस्तेमाल हो रही होती है। A field in one table that links to a primary key in another table. चलो यहाँ तक का तो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने ऊपर डिस्कस कर लिया था आप लोगों के साथ। अब बात करते हैं ये कैंडिडेट की क्या होती है और ये सेकेंडरी की क्या होती है। सही है, इन दो टर्म्स को स्टडी करते हैं, ये आप लोगों के पास में, में आपके सिलेबस में मौजूद है, your candidate key and your secondary key. सही है, चलो अब इस चीज़ को देखते हैं। अब आप लोगों के पास कैंडिडेट की क्या होती है, इस चीज़ को समझते हैं। सही है, कैंडिडेट की आप लोगों की, फॉर एग्जांपल इसको अगर मैं कीज को हटा के कॉन्सेप्ट समझाऊं तुम लोगों को, किसी भी आर्मी का टेस्ट देने जाते हो तो उसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं। आर्मी का टेस्ट को छोड़ो, ए लेवल्स के ऊपर बात करते हैं। सही है, अगर आप ए लेवल्स का टेस्ट देने जाते हो तो ए लेवल्स के एग्जाम्स देने जाते हो तो you are basically considered as a candidate. आप फॉरन क्लियर नहीं कर जाते ए लेवल का एग्जाम। अगर आप एग्जाम देने बैठे हो तो that does not mean कि आप ए लेवल क्लियर कर चुके हो। सही, आप सिर्फ क्या हो, कैंडिडेट हो, इसके लिए अपेयर हो रहे हो। अब आप क्या कंसिडर हो रहे हो, कैंडिडेट की। अब जो भी स्टूडेंट ए लेवल्स को क्लियर कर लेता है तो हम उस पर्टिकुलर स्टूडेंट को कहते हैं प्राइमरी स्टूडेंट कह लो। अब यहाँ पे ज़रा थोड़ा बहुत डेटाबेस से रिलेट करने की कोशिश करते हैं इस एग्जांपल को। अगर हम बात करें कैंडिडेट की, स्टूडेंट टेबल की कौन-कौन सी पॉसिबिलिटीज़ हैं जो कि की के तौर पे कंसिडर हो सकती हैं, जो कि यूनिकली आइडेंटिफाई करेंगी। देखो अब स्टूडेंट टेबल के अंदर रोल नंबर को भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं एज अवर प्राइमरी की। हम C N I C number को भी, C N I C number जो होता है वो आप लोगों का नेशनल आइडेंटिफिकेशन नंबर है। यहाँ पे जो कार्ड्स होते हैं, जैसे आप लोगों के आधार कार्ड इंडिया के अंदर होते हैं, यहाँ पे सी एन आई सी होता है पाकिस्तान में। सही है, तो सी एन आई सी जो है अब वो हर एक बंदे का अलग होता है, पासपोर्ट नंबर हर एक बंदे का अलग होता है। ये सब क्या है, कैंडिडेट कीज हैं। कैंडिडेट नंबर हो गया, ये सब बंदों का हर बंदे का अलग होता है। तब इन कैंडिडेट कीज में से अगर मैं एक की को चूज करता हूँ तो वो क्या कहलाएंगी, मेरी प्राइमरी की कहलाएगी। फॉर एग्जांपल मैंने रोल नंबर को चूज कर लिया, यहाँ पे मैंने रोल नंबर को as a primary key choose कर लिया। That means कि अब ये प्राइमरी की हो गई है और बाकी सारी कीज कौन सी हो गई हैं, बाकी आर माई सेकेंडरी की। सही है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है कैंडिडेट की का एंड सेकेंडरी की का। यहाँ पे नोट के तौर पे लिख लो, अभी तक इसका कोई एज सच क्वेश्चन आया नहीं है। Note, set of keys that could uniquely identify a record. Set of keys, ये एक सेट है, तो एक पर्टिकुलर की की बात नहीं हो रही। Set of keys that could uniquely identify a record is known as candidate keys. One of them, उनमें से एक, one of them is used as a primary key and the rest are secondary keys. तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था आप लोगों का। अभी फ़िलहाल यहाँ तक जो कॉन्सेप्ट है, एक इसके क्वेश्चंस ज़रा अटेम्प्ट कर लें, फिर हम लोग बाद में मूव ऑन करेंगे to our structured query language. सही है, इसके थोड़े पास में क्वेश्चन करवा देता हूँ मैं आप लोग को। And let's see over here our first past paper question, और इसके बारे में बात करते हैं। अब वो आप लोगों से कह रहा है, एक आप लोगों को ऊपर इंफॉर्मेशन दी हुई है उसने, सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट एक डेटाबेस का नाम है, सही है। सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट आपके डेटाबेस का नाम है और उस डेटाबेस के अंदर आपकी दो टेबल्स मौजूद हैं। दो टेबल्स कौन-कौन सी मौजूद हैं? You have a table with the name customer details, you have a table with the name software purchased, और उसके अंदर कुछ डेटा आइटम्स यहाँ पे मौजूद हैं। मैं नाम नहीं ले रहा तो वरना क्वेश्चन ही ख़त्म हो जाएगा। सही है। यहाँ पे आप लोगों को टर्म्स दी हुई हैं, एंटिटी की, फॉरेन की की, एट्रीब्यूट की। तो यहाँ पे हम एक टर्म और डाल देते हैं which is your primary key. ठीक है। अब आप लोगों ने करना क्या है, you are basically suppose to write an example. यहाँ पे आप लोगों ने एग्जाम्पल लिखनी है इस डाटा से देखते हुए। एंटिटी की बात करते हैं सबसे पहली चीज़, ऐसी कौन सी चीज़ है जो कि एक ऑब्जेक्ट आप लोगों को फील हो रही है। For example customer ID, customer ID is not a object. अगर हम कस्टमर डिटेल्स की बात करें, yes it can be considered as our object. तो customer details and your software purchase are your entity. तो आप यहाँ पे एक लिख लो कोई भी, मैं यहाँ पे दोनों लिख कर दे देता हूँ आप लोग को। कैपिटलाइज्ड है तो कैपिटलाइज ही रखते हैं इसको। सॉफ्टवेयर परचेज्ड, और इसमें आप, इसका मतलब होता है कि या तो ये लिखो या तो दूसरी जो मैं अभी लिख रहा हूँ यहाँ पे एग्जाम्पल, आप वो भी लिख सकते हो। कस्टमर डिटेल्स, सही है। अब फॉरेन की पे बात करने से पहले हम एट्रीब्यूट्स के बारे में बात कर लेते हैं। एट्रीब्यूट्स क्या होती हैं? Information related to that features of that particular entity. अब कस्टमर डिटेल्स हैं तो आप उसकी कस्टमर की एंटिटीज लिख सकते हो, ये सारी एंटिटीज हैं, software name, software description, customer ID, licence type, licence cost, renewable date, ये सब क्या है? ये आप लोगों की एट्रीब्यूट्स हैं। अब ज़रा हम इनको यहाँ पे लिख लेते हैं एट्रीब्यूट को। अभी मैंने फॉरेन की और प्राइमरी की को स्किप किया, कोई भी लिख दो, कोई ऐसा मसला नहीं। यहाँ पे सॉफ्टवेयर डिस्क्रिप्शन लिख लो, उन्होंने सिर्फ एक एग्जाम्पल मांगी है, एग्जाम्पल्स बोले, बहुत चीज़ों को गौर से देखा करो। एग्जाम्पल्स बात कर रहा है तो आपने दो तीन लिखनी होंगी। सॉफ्टवेयर डिस्क्रिप्शन कुछ भी लिख दो यहाँ पे, मुफ्त के तीन मार्क्स नहीं है। चलो अब पहले बात करेंगे हम प्राइमरी की पे और फिर बात करेंगे हम लोग फॉरेन की पे। चलो प्राइमरी कीज कौन सी होती हैं? Primary keys are basically your keys जो कि अंडरलाइंड होती हैं, सही है। Customer ID is your primary key. अब यहाँ पे तो दो चीज़ें अंडरलाइन हुई हुई हैं भाई, यहाँ पे सॉफ्टवेयर नेम भी अंडरलाइन हुआ हुआ है, यहाँ पे कस्टमर आईडी भी अंडरलाइन हुई हुई है। इसको कहते हैं, अब आप होता क्या है कि कभी कभार ऐसा होता है कि आप लोगों का सॉफ्टवेयर नेम जो है अगर आप सिर्फ उसको इंडिविजुअली इस्तेमाल करो तो वो आपका as a primary key consider नहीं हो सकता। अगर हम कस्टमर आईडी की बात करें तो कस्टमर आईडी आप लोगों की इंडिविजुअली एक यूनिक आइडेंटिफायर कंसिडर नहीं हो सकती। तो हम लोग करते क्या है कि हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं the concept of composite keys. Composite keys क्या होती हैं? अब हम दो एट्रीब्यूट्स को कंसिडर करते हैं कि ये मेरी एक सिंगल प्राइवेट की कंसिडर होगी, प्राइमरी की कंसिडर होगी। सॉफ्टवेयर नेम हो गया, कस्टमर आईडी, अब इन दोनों को अंडरलाइन कर दिया, that means कि अब मैं इन दोनों को as a my primary key consider कर रहा हूँ, सही है। तो अब अगर मैं बोलूँ तुम लोगों से प्राइमरी की के बारे में बात करते हैं, तो प्राइमरी की ऊपर वाले सिनेरियो में देख लो कस्टमर आईडी, तो यहाँ पे आप लोगों की प्राइमरी की आप लिख सकते हो customer ID is basically your primary key in customer detail वाले टेबल। और अगर मैं फॉरेन की की बात करूँ तो कस्टमर आईडी ही आपकी फॉरेन की है, क्योंकि ये दूसरी टेबल में भी इस्तेमाल हो रही है, सही है। तो यहाँ पे आप लोग लिख दोगे फॉरेन की में कस्टमर आईडी, सही है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है टर्म्स को आइडेंटिफाई करने के। ये क्वेश्चंस आते हैं, एक क्वेश्चन और करवाता हूँ मैं इसका। ओके जी, एक बड़ा क्वेश्चन करते हैं इसका और फिर इस लेक्चर को वाइंड अप करते हैं।
चलो, हमारे पास बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं, इंफॉर्मेशन यहाँ पे उन्होंने कहा है आप लोगों को, पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं फिर वापस ऊपर सारे कंटेंट को पढ़ने आएंगे वापस, ठीक है। अब आप लोगों से कह रहा है कि write the attributes for each table. आपके पास ये तीन टेबल्स हैं, you have a customer table, you have a account type table, you have a customer account table. तो अब आप लोगों के पास तीन अलग अलग टेबल्स मौजूद हैं। कहना क्या चाह रहे हो आप लोगों से, आप लोगों से कह रहे हैं कि इनके एट्रीब्यूट्स को स्पेसिफाई करो कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। सही है, इस चीज़ को कौन- समझना कि वो कहना चाह रहे हैं कि क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि भाई कस्टमर की क्या क्या आप लोगों की एक एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, अकाउंट टाइप के क्या क्या एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, उसके अंदर प्राइम कीज भी होंगी, वो सब चीज़ें हम लोग ज़रा स्टडी करते हैं। अब कंटेंट को जो आपको क्वेश्चन में उन्होंने प्रोवाइड किया हुआ है, the bank user uses a relational database, ठीक है, अकाउंट्स के नाम से डेटाबेस है। To store the information about customers and their account, the database stores the customers. अब यहाँ पे देखो, कस्टमर्स फर्स्ट नेम, क्या क्या चीज़ें स्टोर कर रहा है, customers first name, last name and date of birth. तो कुछ समझ आया हम लोगों के पास यहाँ पे कि आप लोगों का फर्स्ट नेम भी इस्तेमाल हो सकता है, लास्ट नेम भी इस्तेमाल हो सकता है and your date of birth भी इस्तेमाल हो सकती है, ठीक है। चलो यहाँ तक हम लोगों को समझ आ गया। अब इस कस्टमर टेबल के अंदर अगर हम बात करें प्राइमरी की की, तो क्या इसमें first name as a primary key इस्तेमाल हो सकता है? जवाब है नहीं। क्या इसमें last name as a primary key consider हो सकता है? जवाब है नहीं। क्या date of birth as a primary key consider हो सकता है? जवाब है नहीं। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे एक ऐसा एट्रीब्यूट चूज करना पड़ेगा, ऐसा एट्रीब्यूट बनाना पड़ेगा जो कि मेरी प्राइमरी की के तौर पर इस्तेमाल हो सके। For example in this scenario यहाँ पे मैंने एक एट्रीब्यूट बनाया है कस्टमर आईडी के नाम से और मैंने इसको अंडरलाइन कर दिया। अंडरलाइन का मतलब क्या होता है कि अब मैं इसको as a primary key consider कर रहा हूँ, सही है। और इसके अंदर कॉमा लगाया और दूसरे एट्रीब्यूट्स को हमने देखा कि भाई इसके अंदर वो फर्स्ट नेम के बारे में बात कर रहा है, तो यहाँ पे फर्स्ट नेम की इंफॉर्मेशन भी आप लोगों की टेबल के अंदर मौजूद होगी as your attribute. Your last name, तो ये लास्ट नेम भी होगा, बिल्कुल होगा। योर डेट ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी लिख दो, डेट ऑफ बर्थ। तो ये सारे एट्रीब्यूट्स हैं जो कि एक कस्टमर टेबल के अंदर मौजूद हो सकते हैं। अब अकाउंट टाइप की बात करते हैं। The bank has several different types of account, सही है। Each account type has a unique ID number. चलो एक चीज़ हमें पता चल गई कि हर अकाउंट के पास एक यूनिक आईडी नंबर है। यूनिक आईडी नंबर मतलब अकाउंट आईडी हो सकती है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा नाम से, नाम सेम ना हो कोई ऐसा मसला नहीं। अकाउंट आईडी, और मैं इसको कंसिडर करूंगा एज अ प्राइमरी की।
कॉमा, और दूसरे एट्रीब्यूट्स ढूंढने की कोशिश करते हैं। ठीक है, यूनिक आईडी नंबर है, for example regular, saving, each account type has a unique ID number, name, वापस से पढ़ने की कोशिश करते हैं इसको। ईच अकाउंट टाइप, मैं इसको अलग अलग कलर से हाईलाइट करता हूँ ताकि आइडेंटिफाई करने में आसानी हो। Each account type has a unique ID number, comma, comma के बाद वो कह रहा है आप लोगों से नेम, फॉर एग्जांपल रेगुलर और सेविंग। अभी तक दो चीज़ें हम लोगों ने फाइंड आउट कर ली, जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसी से मैं चीज़ें एक्सट्रैक्ट कर रहा हूँ कि भाई उन्होंने आपसे कहा कि यूनिक आईडी नंबर हो सकता है, उन्होंने आपसे कहा कि नेम हो सकता है। अब मैं यहाँ पे नेम भी लिख दूंगा अपने पास, अकाउंट आईडी नंबर, अकाउंट आईडी आ चुकी है। उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे नेम, कॉमा, नेम के बाद और क्या चीज़ें आ सकती हैं, and bonus, and bonus, for example five dollar, ten dollar, fifteen dollar, सही। तो तीन चीज़ें आप लोगों के पास मौजूद हैं, तो हमने यहाँ पे तीन एट्रीब्यूट्स लिख दिए, एंड योर बोनस। अब तीसरे उस पर बात करते हैं, कस्टमर अकाउंट। कस्टमर अकाउंट के बारे में बात करते हैं। A customer can have more than one account. एक कस्टमर के पास more than one account possible है। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें समझ आ गई। Each customer account has its own ID number. Her account, कस्टमर का अकाउंट जो है उसका एक अलग आईडी नंबर है। चल एक चीज़ तो समझ आई यहाँ पे मुझे कि यहाँ पे हम लोग आईडी नंबर एक एट्रीब्यूट इस्तेमाल करेंगे। And stores the amount of money, amount of money एक चीज़ और समझ आई, the customer has in that account. The bank creates a normalised. अच्छा, अब इस चीज़ का क्या मकसद है, नॉर्मलाइज्ड क्या चीज़ होती है? नॉर्मलाइजेशन एक मेथड है, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे uh, बिल्कुल at the end of your lecture. Normalization क्या है? एक ऐसा मेथड है जो कि डेटा रिडंडेंसी को रिमूव करता है। मतलब हम लोग अलग-अलग टेबल्स क्रिएट कर देते हैं, अलग-अलग टेबल्स क्रिएट करने के बाद हम लोग प्राइमरी कीज़ और फॉरेन कीज़ को इस्तेमाल करते हुए अपने डाटा को लिंक करवा देते हैं टेबल्स को, सही है। तो यहाँ पे भी हम लोग वही सेम चीज़ कर रहे हैं, कस्टमर और अकाउंट टाइप को हम लोगों ने दोनों को अलग-अलग टेबल्स में कंसिडर कर लिया और हमने तीसरी टेबल बनाई है which is your customer account. ये टेबल जो है ये आपस में इन दो टेबल्स को, your customer and your account type को लिंक करेगी। कैसे लिंक करेगी? By using the concept of your foreign keys. अच्छा, हमें दो चीज़ें तो कंफर्म है कि यहाँ पे भाई आईडी इस्तेमाल होगी और your money, amount of money. इसके अलावा एक चीज़, दो चीज़ें और होंगी, वो ज़रा देखते हैं। पहले तो आईडी लिख लो उसको, आईडी और मैंने अंडरलाइन कर दी, that means ID is basically your primary key. Then you have your amount, amount लिख लो, मनी लिख लो, कुछ भी लिख लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। अमाउंट के बाद यहाँ पे दो चीज़ें और आएंगी। दो चीज़ें क्या आएंगी? Your foreign keys. Foreign keys क्या होंगी? अकाउंट आईडी जो कि एज अ प्राइमरी की इस्तेमाल हो रही थी इन योर अकाउंट टाइप। देखो अब यहाँ पे अगर गौर से देखो कि क्या ये दोनों टेबल्स लिंक है आपस में, गौर से देखना।
अगर मैं बात करूं इस टेबल की, कस्टमर की और अकाउंट टाइप की, क्या ये दोनों आपस में लिंक है? आइडेंटिफाई कैसे करोगे? अगर प्राइमरी कीज और फॉरेन कीज, अगर कस्टमर आईडी जो एज अ प्राइमरी की है इन योर कस्टमर टेबल, अगर मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे कस्टमर आईडी लिख देता हूँ तो वो मेरी फॉरेन की कंसिडर हो जाएगी। तो उसका मतलब मुझे पता चल जाएगा कि ये दोनों आपस में रिलेटेड हैं, सही है। तो यहाँ पे तो कोई रिलेशनशिप क्रिएट नहीं हुआ। अब रिलेशनशिप तो मुझे क्रिएट करना पड़ेगा क्योंकि it's a relational database and it's normalized as well. तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे एक नई टेबल मैंने क्रिएट की है which is your customer account. उसके अंदर दो चीज़ें तो मांग रहा था वो आप लोगों से as your attribute, your ID and your amount. अब यहाँ पे दो चीज़ें और मैं इस्तेमाल करूँगा, your customer ID which will be used as the foreign key comma your account ID, सही है। तो इस तरीके से हम लोग अपने रिलेशन को क्रिएट करेंगे इन योर टेबल्स, सही है। अब आगे ज़रा क्वेश्चन को देखते हैं। Identify the primary key for each table that you designed in part D I. कहने का मकसद क्या है कि आप लोगों ने प्राइमरी की को आइडेंटिफाई करना है। यहाँ पे आप लोगों ने कस्टमर टेबल में कस्टमर आईडी को इस्तेमाल किया था। अकाउंट टाइप में you have use your account ID as your primary key, तो वही आपने लिख दिया यहाँ पे। कस्टमर अकाउंट के अंदर we have used just the ID as your primary key, तो I have already written that. चलो इसके बाद वो आप लोगों से कह रहे हैं identify one foreign key in one of the tables that you design. अब सपोज करो कि भाई आप लोगों ने ऊपर वाली कस्टमर चीज़ों को ना थोड़ा लॉजिकल भी सोचो, थोड़ा अपना पेपर जो है वो आप लोगों का बहुत आसान है अगर थोड़ा दिमाग इस्तेमाल करो। अगर सपोज करो अब ये मैंने आइडेंटिफाई कैसे किया कि ये कस्टमर आईडी यहाँ पे, सपोज करो मैंने कस्टमर आईडी चूज ही नहीं किया था, सही है। क्यों नहीं किया था? क्योंकि यहाँ पे मौजूद ही नहीं था कि कस्टमर के अंदर कोई आपको आईडी भी मेंशन करनी है। अब आप नीचे आ गए सवाल के अंदर, नीचे जाने के बाद वो आपसे कह रहे हैं कि कस्टमर की प्राइमरी की लिखो, तो आप कुछ ना कुछ तो एट्रीब्यूट होगा, तो आप ना तो नेम को, फर्स्ट नेम को कंसिडर कर सकते हो, ना लास्ट नेम को कंसिडर कर सकते हो, ना डेट ऑफ बर्थ को, तो आपको एक नया एट्रीब्यूट क्रिएट करना पड़ेगा। कॉमन सेंस वाली बात है यहाँ पे। अब वो आप लोगों से कह रहे हैं आइडेंटिफाई वन फॉरेन की, एक फॉरेन की बताओ in one of the table that you design in part D I. तो ये टेबल का नाम लिख लेते हैं, योर कस्टमर अकाउंट टेबल। जो फॉरेन की थी वो हमने सिर्फ एक ही टेबल में इस्तेमाल की है, which is your customer account table. और उसके अंदर फॉरेन कीज कौन सी, कोई भी लिख लो इसमें, your customer ID comma your account ID, कोई सी भी लिख लो एक, सही है जी। ये बेसिकली आप लोगों का आंसर है। अब वो आप लोगों से यहाँ पे कह रहे हैं, आ, कुछ डेफिनेशंस दी हुई हैं कुछ, और वो आप लोगों से कह रहे हैं कि इनके टर्म्स के बारे में बताओ कि क्या टर्म्स हैं ये। पहली टर्म को ज़रा स्टडी करते हैं। पहली टर्म में आप लोगों से कह रहे हैं all the data about one entity. क्या मतलब हुआ कि एक टेबल को कंसिडर करते हैं, स्टूडेंट टेबल के इस पूरे डेटा को हम लोग क्या कहते हैं? कॉमन सेंस, बेसिक नॉलेज यार। इस पूरे टेबल को, वाह नाम ही बता दिया मैंने, तो इस पूरे डेटा को क्या कहते हैं? अ टेबल, सही है। तो All the data about one entity is known as table. Basic concept है इसका। The data in one row of a table, एक रो को मैं क्या कंसिडर करता था, लेट्स सी दैट अगेन। एक रो को मैं कंसिडर करता था योर रिकॉर्ड स्लैश टपल, कुछ भी एक लिख लो या दोनों लिखना चाहो तो स्लैश डाल के लिख लो। यहाँ पे आप कंसिडर करोगे रिकॉर्ड या तो टपल कह लो, एक ही बात है। अ कॉलम और फील्ड इन अ टेबल, एक कॉलम और फील्ड को मैं क्या कहता हूँ, जरा देखते हैं। इस पूरी चीज को मैं क्या कहता हूँ, एन एट्रीब्यूट, सही है। तो यहाँ पे मैंने टर्म लिख ली एट्रीब्यूट। तो यहाँ तक आप लोगों का एक क्वेश्चन और करता हूँ मैं, बस प्राइमरी की और फॉरेन की से रिलेटेड, फिर हम लोग ज़रा इसके थोड़ा बहुत प्रैक्टिकल अप्रोचेस पर आएंगे, फिर बाद में थ्योरी पे जाएंगे, सही है। Last question of this lecture, and it's your describe the role of a primary key and a foreign key in a database relationship. Primary key और foreign key का क्या काम होता है वो आप लोगों से पूछना चाह रहा है। Primary key uniquely identifies each tuple. अब आप लोगों को प्राइमरी की के बारे में इंडिविजुअली बात करनी है कि प्राइमरी की जो होती है वो यूनिकली आइडेंटिफाई करती है हर एक रिकॉर्ड को। Primary key can be used as a foreign key. उसी प्राइमरी की को हम लोग एज अ फॉरेन की भी इस्तेमाल कर सकते हैं इन अनदर टेबल। अगर मैं उस की को दूसरी टेबल में इस्तेमाल कर रहा हूँ तो वो मेरी फॉरेन की कंसिडर हो रही है। To form relationship between the tables, ये पॉइंट बहुत ज़रूरी है। रिलेशनशिप क्रिएट करने के लिए ऐसे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, रिपीट होते हैं, इतने क्वेश्चन ऐसे रिपीट होते हैं कि भाई रिलेशनशिप कैसे क्रिएट करते हैं, रिलेशनशिप कैसे क्रिएट करते हैं। तो वही सेम कॉन्सेप्ट है कि प्राइमरी की एंड फॉरेन की को इस्तेमाल करते हुए primary key in one table is basically used in another table as a foreign key to form relationship between the tables, सही है। यही आंसर आप लोगों का बार बार रिपीट होता है। तो यहाँ तक थोड़ा बहुत हम लोगों ने सपोज करो अगर मैं थियोरेटिकल पार्ट की बात करूँ तो अराउंड 70% थियोरेटिकल पार्ट कवर कर लिया। उसके बाद अब लोग ज़रा थोड़े बहुत प्रैक्टिकल बेस्ड अब क्वेश्चंस करते हैं which is your query language इस क्लास के बाद, सही।